Hello and welcome. आज Toys Pitara में मैं बताने वाली हूँ आपको स्क्रैबल board game खेलने का सही तरीका। एंड I assure you कि इस वीडियो को एक बार कंप्लीटली देख लेने के बाद आपको किसी भी और तरीके के इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। ये गेम टू टू फोर players के बीच में खेला जाता है और इसे खेलने के लिए ये स्क्रैबल बोर्ड और हंड्रेड लेटर टाइल्स मिलती है। इन टाइल्स में से 98 ऐसी टाइल्स होती हैं जिनमें ए टू जेड लेटर्स लिखे होते हैं और दो टाइल्स इनमें ब्लैंक होती हैं। इसके अलावा गेम बॉक्स में ये स्क्रैबल बैग और इस तरीके के चार टाइल racks भी मिलते हैं। इस स्क्रैबल बैग को सेंटर में रखकर इसमें सभी लेटर टाइल्स भर दी जाती हैं और हर एक प्लेयर को ये टाइल रैक दिया जाता है जिसमें वो अपनी लेटर टाइल्स को गेम खेलते वक्त सेट करेगा। स्क्रैबल गेम में players लेटर्स को आपस में जोड़कर एक मीनिंगफुल वर्ड बनाते हैं और उनसे पॉइंट्स अर्न करते हैं। म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पर किसी भी एक प्लेयर को स्कोर कीपर बनाया जाता है। स्कोर कीपर ही सभी players की हर एक टर्न के बाद पेपर पर उनके पॉइंट्स नोट करता है। गेम शुरू करने के लिए हर एक प्लेयर इस लेटर टाइल से भरे बैग में से एक टाइल निकालेगा और जिसका टाइल एक इस सबसे क्लोजेस्ट होगा वो ही फर्स्ट टर्न चलेगा। बाय चांस अगर किसी प्लेयर की ब्लैंक टाइल निकल जाए तब इस केस में ब्लैंक टाइल वाले प्लेयर को फर्स्ट टर्न मिलेगी। फर्स्ट प्लेयर डिसाइड होने के बाद सभी players को अपनी निकाली हुई टाइल बैग में वापस रखनी है। इसके बाद हर एक प्लेयर बैग में से सेवन टाइल्स निकालेगा और उन्हें अपने सामने इस रैक में अपने हिसाब से सेट करेगा। अब यहाँ से गेम खेलना शुरू किया जाएगा और सभी players अपने रैक में रखी हुई टाइल्स में से मीनिंगफुल वर्ड्स बनाने की कोशिश करेंगे। अगर किसी प्लेयर के पास ब्लैंक टाइल है तो वो उसका यूज किसी भी लेटर की जगह कर सकता है। ब्लैंक टाइल चलने के बाद वर्ड में उसे जो लेटर माना गया है आगे पूरे गेम में उसे वो ही लेटर माना जाएगा। फर्स्ट प्लेयर को अपनी टर्न चलने के लिए अपनी किसी भी दो या दो से ज्यादा लेटर टाइल से कोई मीनिंगफुल वर्ड बनाना है और प्लेयर अपनी लेटर टाइल्स को गेम बोर्ड पर हॉरिजॉन्टली या फिर वर्टिकली ही रख सकता है, वो उन्हें डायगनली बिल्कुल नहीं रख सकता। प्लेयर को ये भी ध्यान देना है कि वो अपनी फर्स्ट टर्न में जो भी वर्ड बनाए उसका कोई भी एक लेटर टाइल स्क्रैबल बोर्ड के सेंटर में बने इस स्टार वाले स्क्वायर बॉक्स को जरूर कवर करे। फर्स्ट प्लेयर जो भी वर्ड बनाता है उस वर्ड का स्कोर डबल हो जाता है क्योंकि फर्स्ट प्लेयर को स्टार सिंबल कवर करने की वजह से डबल पॉइंट्स मिलते हैं। इस गेम में वर्ड्स बनाने के साथ साथ सही तरीके से स्कोर नोट करना भी बहुत ज़रूरी है और स्कोर को कैलकुलेट करना बहुत ही सिंपल है। हर लेटर टाइल के नीचे एक नंबर दिया हुआ है।
ये ही टाइल का स्कोर होता है। तो प्लेयर जब बोर्ड पर कोई भी वर्ड बनाता है तब उस वर्ड को बनाने में जितनी भी टाइल्स लगी होती हैं उनके नीचे दिए गए नंबर को सिंपली ऐड करना होता है। और साथ में अगर कोई टाइल किसी बोनस स्क्वायर बॉक्स पे है तो उसकी भी वैल्यू को ऐड करना होता है। वर्ड में अगर कोई ब्लैंक टाइल है तो उस लेटर का स्कोर ज़ीरो होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर फर्स्ट प्लेयर ने बोर्ड पर अपना पहला वर्ड ट्रेन बनाया, तब इस केस में उसने ये सेंटर स्टार वाला स्क्वायर भी कवर कर लिया और उसका फर्स्ट लेटर डबल लेटर वाले स्क्वायर स्पेस पर आया है। इसीलिए ट्रेन का स्कोर कैलकुलेशन कुछ इस तरीके से होगा। T double letter bonus square में है तो टी का स्कोर डबल होगा, यानी कि टू। फिर आर का स्कोर वन, ए का स्कोर वन, आई का स्कोर वन और एन का स्कोर वन है, तो टोटल हुआ सिक्स। इसके अलावा क्योंकि इस वर्ड में सेंटर स्क्वायर कवर हुआ है तो वर्ड का टोटल स्कोर डबल हो जाएगा, जो कि होगा ट्वेल्व। तो इस तरीके से प्लेयर अपना वर्ड बना के अपनी टर्न कंप्लीट करेगा और अपना स्कोर स्कोर कीपर को नोट करवाएगा। ये स्कोर कीपर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो प्लेयर का स्कोर चेक करके ही सही तरीके से पेपर पर नोट करे। अपनी टर्न कंप्लीट होते ही प्लेयर को दोबारा से इस टाइल बैग से उतनी ही न्यू टाइल्स निकालनी है जितनी की उसने अपनी टर्न में चली थी, ताकि वापस से उसके टाइल रैक में सेवन टाइल्स हो जाएं। अब इसके बाद सेकंड प्लेयर अपना वर्ड बोर्ड पर रखी हुई लेटर टाइल्स का यूज करते हुए ही बनाएगा। प्लेयर बोर्ड के किसी भी हिस्से पर अपने मन से वर्ड नहीं बना सकता।
No.
उसे बोर्ड पर पहले से बने हुए वर्ड का कोई भी एक या एक से ज्यादा लेटर का यूज करते हुए ही न्यू वर्ड बनाना है। प्लेयर पहले से बने वर्ड के फ्रंट में, बैक में, टॉप में, बॉटम में या फिर बीच की खाली स्पेस में न्यू लेटर्स इंसर्ट करके न्यू वर्ड बना सकता है। सेकंड प्लेयर के वर्ड बना लेने के बाद और उसका स्कोर नोट होने के बाद नेक्स्ट प्लेयर की बारी आएगी और इसी तरीके से गेम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में खेला जाएगा। प्लेयर के लेटर टाइल चलने के बाद अगर एक से ज्यादा न्यू वर्ड्स बने तो सभी न्यू वर्ड्स का स्कोर ऐड होगा और जो कॉमन लेटर्स हैं उनका स्कोर हर वर्ड में अलग-अलग काउंट होगा। जैसे कि इस केस में प्लेयर ने स्ट्रेनर्स के ऊपर हॉब लिखा है। हॉब चलने की वजह से फोर न्यू वर्ड्स बने जो कि है हॉब, हाई, ऑन और बी।
अब एक बार बोर्ड पर बने बोनस स्क्वायर बॉक्सेस को अच्छे से समझ लेते हैं। बोर्ड के सेंटर में ये स्टार बॉक्स के अलावा चार और तरीके के बोनस बॉक्सेस हैं। लाइट ब्लू कलर में double letter box, dark blue colour में triple letter box, yellow colour में डबल वर्ड बॉक्स और रेड कलर में ट्रिपल वर्ड बॉक्स। अगर वर्ड का कोई भी लेटर डबल लेटर वाले बॉक्स को कवर करता है तो केवल उसी लेटर का स्कोर डबल होगा। और इसी तरीके से अगर वर्ड का कोई भी लेटर ट्रिपल लेटर वाले बॉक्स को कवर करता है तो केवल उसी लेटर का स्कोर ट्रिपल होगा। लेकिन अगर किसी वर्ड का लेटर डबल वर्ड वाले बॉक्स को कवर कर लेता है तो पूरे के पूरे वर्ड का स्कोर को सिंपली डबल कर देना है। और इसी तरीके से अगर किसी वर्ड का लेटर ट्रिपल वर्ड वाले बॉक्स को कवर करता है तो सिंपली पूरे के पूरे वर्ड के स्कोर को ट्रिपल कर देना है। अगर कोई ब्लैंक टाइल डबल या ट्रिपल वर्ड वाले स्पेस पर है, तब उस वर्ड के बाकी लेटर्स का स्कोर डबल या फिर ट्रिपल हो जाएगा। लेकिन अगर कोई ब्लैंक टाइल डबल या ट्रिपल लेटर वाले स्पेस पर है तो उस टाइल का स्कोर ज़ीरो ही रहेगा। यहाँ पर ये ध्यान देना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बोनस स्क्वायर बॉक्स के पॉइंट्स को सिर्फ उसी टर्न पर ऐड किया जाता है जिस टर्न पर उसके ऊपर लेटर को रखा गया था। इसके बाद जब कोई नेक्स्ट प्लेयर सेम वर्ड को मॉडिफाई करके न्यू वर्ड बनाएगा तो पहले से रखी हुई टाइल्स के बोनस पॉइंट्स को ऐड नहीं किया जाएगा। जैसे कि अगर ट्रेनर के आगे एस लेटर लगा के ट्रेनर नया वर्ड बना दिया जाए तो उसका स्कोर होगा एट। गेम में किसी भी वर्ड को एक से ज़्यादा बार बनाया जा सकता है और इवन की गेम में प्लूरल्स भी अलाउड हैं। जैसे कि कैट में अगर हम एस जोड़ दें तो न्यू वर्ड कैट्स बनाया जा सकता है। कभी-कभी एक वर्ड के दो लेटर्स डबल वर्ड बॉक्स में आ जाते हैं, तब उस वर्ड को दो बार डबल किया जाता है। और इसी तरह अगर प्लेयर के कोई वर्ड के two letters triple word box में आ जाए तो उस वर्ड के स्कोर को दो बार ट्रिपल किया जाता है। प्लेयर अगर चाहे तो अपने रैक में रखी हुई एक या फिर सभी टाइल्स को बैग में रखी हुई टाइल्स के साथ एक्सचेंज कर सकता है, लेकिन एक्सचेंज करना एक टर्न मानी जाएगी और इसीलिए अगर प्लेयर को अपना वर्ड बनाना है तो उसे फिर अपनी नेक्स्ट टर्न का वेट करना होगा। प्लेयर अगर चाहे तो अपनी टर्न को पास भी कर सकता है। इस गेम में 50 पॉइंट्स वाला बोनस भी बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर कोई प्लेयर अपनी सातों की सातों टाइल्स का यूज करके कोई एक वर्ड बना देता है तो उसे उस वर्ड का स्कोर तो मिलता ही है और साथ में उसे 50 एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी मिलते हैं।
अब ये जान लेते हैं कि इस गेम में कौन-कौन से वर्ड्स परमिटेड नहीं हैं। गेम में स्टैंडर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के वो सभी वर्ड्स यूज कर सकते हैं जिनका कि फर्स्ट लेटर कैपिटल हो। एब्रीविएशंस, प्रीफिक्स, सफिक्स और ऐसे वर्ड्स जिनमें कि अपॉस्ट्रोफी और हाइफन का यूज हो, ये सभी के सभी वर्ड्स अलाउड नहीं हैं। ओपोनेंट अगर चाहे तो दूसरे प्लेयर को उसके वर्ड की करेक्टनेस के लिए चैलेंज भी कर सकता है और डिक्शनरी का यूज करके ये देख सकता है कि वो वर्ड सही है या गलत। अगर वर्ड गलत निकला तो प्लेयर को अपनी गलत वर्ड वाली सारी टाइल्स वापस बैग में रखनी होंगी और अपनी टर्न भी मिस करनी होगी। लेकिन अगर वर्ड सही निकला तो चैलेंज करने वाले को अपनी टर्न मिस करनी होगी। यहाँ पर यह भी ध्यान रखें कि डिक्शनरी का यूज केवल चैलेंज के दौरान ही किया जा सकता है। तो इसी तरीके से खेलते खेलते जब स्क्रैबल बैग में से सारी टाइल्स खत्म हो जाती हैं और किसी भी एक प्लेयर का रैक कंप्लीटली खाली हो जाता है, तब ये गेम एंड हो जाता है। अगर गेम में ऐसी सिचुएशन आ जाए कि कोई भी प्लेयर गेम में आगे एक नया वर्ड नहीं बना पा रहा है, तो भी ये गेम एंड हो जाएगा। और तीसरी सिचुएशन में अगर सभी प्लेयर्स लगातार दो बार अपनी टर्न को पास कर दे, तब भी ये गेम एंड हो जाएगा। गेम के एंड में हर प्लेयर का जो भी टोटल स्कोर होता है उसमें से उसकी अनप्लेड टाइल्स का टोटल स्कोर माइनस कर दिया जाता है। और अगर किसी प्लेयर के टाइल रैक में से सारी टाइल्स खत्म हो चुकी है तो बाकी के प्लेयर्स की अनप्लेड टाइल्स का स्कोर उस प्लेयर के स्कोर में ऐड कर दिया जाएगा। और इस तरीके से जिस भी प्लेयर का गेम में सबसे ज़्यादा स्कोर आता है वो ही इस गेम का विनर होता है।